कनवा में शोभे वाली जुड़ा पे लगा के जाली चाल चलेली मत वाली बगल वाली।
<laughs> क्या बात है। आप इतना सुंदर दिखती हैं, इसका राज क्या है?
मैं किधर से सुंदर दिखती हूँ?
मतलब
<laughs> मैं तो निरमा साहब।
नहीं, बहुत सारे लोगों का आप अ, कौन सा साबुन से नहाती हैं या आप क्रीम का कमाल <laughs> कर कर के इतनी सुंदर दिख ये जितनी सुंदर दिखती हैं उतनी सुंदर गाती हैं।
पीरा पीरतिया के पियर बकैले। हमारे पास अच्छा खाना बना तो हम कचरा खाना क्यों खाने जाने? है लव मेरे शादी होना ही है, होगा ही।
क्या इनको लव मैरिज शादी ही करना है क्या? क्या अभी से ढूंढ रखे हैं क्या?
<laughs> अभी तो
ये तो कहीं ना कहीं तो लव अफेयर होगा।
बहुत लोग कमेंट करता है।
कैसे मेंटेन करती हैं अपने आप को?
नहीं खाते बस
<laughs> बिना एक बार कमेंट कर दीजिए तो किनको किनको ये सुंदर नहीं लगती हैं। रियल कमेंट कीजिएगा, झूठ मत बोलिएगा।
गंवार लगते इसीलिए।
I love you को भोजपुरी में कैसे कहेंगे?
फिर हम तोहरा से बहुत प्यार करीले।
एक्सपीरियंस पहले से है? किसी को बोले हैं?
नहीं मैं
किसी को बोले हैं?
<laughs> नहीं नहीं।
आप लोग से ये प्रपोज कर दी हैं तो आप लोग बताइए इनको कितना प्यार करते हैं।
खेसारी भैया को हम को नहीं जानते थे। ना तो हर जोड़ा ना दोसर जनाना ए जाना।
नमस्कार, प्रणाम, मैं हूं मनीष तिवारी, आप देख रहे हैं Sanskriti Bihar और हमारे साथ काफ़ी वायरल चल रही एक अ, सिंगर हैं जिनका नाम है Neha Singh nistha. तो चलिए हम उनसे ही बात करते हैं और अ, बात को जारी रखते हैं।
नमस्ते, प्रणाम सभी दर्शकों को और Sanskriti Bihar में सभी लोग का स्वागत है। और जितने लोग हमें देख रहे हैं उनको तहे दिल से शुक्रिया।
और सबसे पहले हम चाहेंगे आप एक अ, सिंगर हैं तो गाने से आगाज़ किया जाए इस इंटरव्यू को।
आ, बिल्कुल क्यों नहीं। आ, तो मैं कल्पना जी का कोई गाना सुना देती आपको।
बिल्कुल।
पीरा पीरतिया के पियर बकैले प्रीतम नायखियन के पास पल पल पहाड़ नियन लागे समैया जियरा रहेला ये पिया आठों पहरिया तोहरा बिन उदास। बसंती बयार बहल सरसों फुलायल ए हो पिया काहे बड़ा तू भुलायल ए हो पिया काहे बड़ा तू भुलायल।
अ, बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने हमारे चैनल पर अ, ये गाना के आगाज़ से इंटरव्यू को शुरू किया है। और सबसे पहले तो अ, आप सभी को ये कह कह देना चाहेंगे, ये जितनी सुंदर दिखती हैं उतनी सुंदर गाती हैं। तो सिंगर ही क्यों बनना है, आप एक्टर भी तो बन सकते हैं।
अ, वो बात ठीक है बट जैसा होता है ना कि जो चीज़ बचपन में लोग अगर मेंढक पकड़ के सांप पकड़ के उसका ऑपरेशन करता है तो लोग समझ लेते हैं डॉक्टर बनेगा।
<laughs>
आ, कोई बच्चा मशीन बना रहा है कुछ तो लोग समझते इंजीनियर बनेगा है ना?
बिल्कुल, बिल्कुल।
सबका ढांचा दिख जाता था।
हाँ, बिल्कुल।
मैं बचपन में छोटा सा दुपट्टा लेके गाना गाती रहती थी तो हमें लोग सबसे एक्टर बनेंगे। एक्टर नहीं मतलब सिंगर बनेंगे। और वो गाना रहता था ये इनका मनोज तिवारी जी का रहता था। कनवा में शोभे वाली जुड़ा पे लगा के जाली चाल चलेली मत वाली बगल वाली जान मार ली हो।
<laughs> क्या बात है।
और मनोज तिवारी से मिल के मैंने उनको अपने दिल की बात बताया भी कि हम आपका ही गाना बचपन में गाते थे। तो और अच्छा लगता है बचपन से हमें सिंगर बनना ही था। और थोड़ा फैमिली का होता है ना कि लोग खुल के अगर कहीं आने नहीं देता जब तक आप लड़िएगा नहीं तो समझाइएगा नहीं तब तक लोग आपको आने नहीं देगा।
जी, बिल्कुल अ, हम लोग जब आपके इंटरव्यू के लिए जा रहे थे तो मतलब पता चला और वैसे भी आपका कई इंटरव्यू हम लोग देखे भी हैं, तो उसमें पता चला कि आप बिहार के बाहर से हैं, कहाँ से हैं आप?
अ, मैं यूपी योगी आदित्यनाथ की एरिया से हूँ।
और अ, आपने ये संगीत का जो सफ़र शुरू किया है अ, ये कहाँ से सीखा आपने?
मैं गाँव में मतलब गाती थी तो ऐसा होता था ना कि गा रही है गा रही बच्ची है तो बहुत सारे नेगेटिव बातें भी सुनने को मिली हमको। फिर मैंने सोचा कि जब सीधे रहने पे नेगेटिव है तो इससे अच्छा काम करके नेगेटिव बन जाओ कोई दिक्कत नहीं है। करियर भी बनी रहेगी लोग का मुँह भी बंद रहेगा। तो मैं यूपी से हूँ और मैं यूपी से यहाँ पे आई हूँ इस क्षेत्र में क्योंकि देखिए हम खाना हर जगह खाते हैं बट जहाँ हमारा घर है हम मेन जगह वहीं खाना खा सकते हैं। खाना तो हर जगह बनता है हवा तो सब जगह है बट टायर पंचर होता है तो मेन जगह वहीं पे जाना जाता है जहाँ टायर का दुकान होता है।
बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो वही कंडीशन बिहार और बनारस में ये सब गाने की ज़्यादा होती है जो हर जगह प्रचलित है। यूपी में उतना नहीं है गाता है लोग। निष्ठा शर्मा है यूपी की तो वो भी गाती है बट क्यों? बिहार में क्यों? मुंबई में क्यों जाकर गा रही है? क्योंकि जहाँ पे वो जगह है वहाँ पे लोग गाता है।
बिल्कुल।
तो बिहार में भिखारी ठाकुर से लेके कल्पना जी अपना आसाम छोड़ के बिहार में गाई हैं तो हम कहाँ के आदमी हम भी तो यहीं पे आना पड़ेगा।
बिल्कुल, बिल्कुल। जी। <laughs> और अ, आपने ये सफ़र कितने दिन पहले शुरू किया था?
अ, मेरा 2020 से ही है। 19 में मैं आई थी तो होता है ना कि कहीं भी जाने से पहले लोग भटकता है एक साल डेढ़ साल भटकता है। तो मुझे ज़्यादा भटकने में नहीं लोगों को समझने में टाइम लग गया। और जल्दी मुझे समझ गई कि हमें कितने लोग अपने हैं कितने पराए हैं समझ में आ गया। तो मुझे एक साल तो ऐसे ही पागल की तरह घूमते रही फिर उसके बाद से मतलब 2020 से मेरा स्टार्टिंग है फ़िलहाल 2022 चल रहा है।
आपने अ, बहुत सारा स्टेज शो भी किया हुआ है, बहुत सारा अ, एल्बम भी अ, की हुई हैं। तो अ अ, कब से आपने एल्बम शुरू किया और स्टेज शो अ, आपका किस स्थिति में अभी चल रहा है? कैसा लगता है जब आप स्टेज पे जाती हैं और स्टूडियो में गाती हैं?
स्टूडियो में ये होता है कि दस लोग मिल के पाँच लोग मिल के चाहे एक लोग बैठ के रिकॉर्डिंग कर रहा है तो स्टूडियो में नॉर्मल माहौल होता है क्योंकि हम जानते हैं कि ये भी बजाने वाले भी गाने वाले हम गाने वाले जाते हैं तो नॉर्मल एक फैमिली की तरह लोग मिल के काम करता है स्टूडियो में। और रही की बात स्टेज की तो वहाँ पे अनेकों प्रकार के लोग हर जगह से लोग आते हैं।
तो इसलिए वहाँ पे अलग माहौल बनता है और अपने आप में ना एक प्राउड फ़ील होता है कि सच में मैंने लड़ा तो अपनी ज़िंदगी के लिए बहुत अच्छे चीज़ में लड़ी हूँ मैं, कि लोग हमें प्यार करता है, लोग सेल्फी लेने आता है, ऑटोग्राफ लेता है तो बहुत खुशी होती है कि यही हाथ है जो लोग बोलता था तुम्हारे हाथ से कोई पानी नहीं पिएगा, तुम्हारा मन अच्छा नहीं है, तुम अच्छी नहीं दिखती, तुम गंवार हो।
बिल्कुल।
बट आज ऑटोग्राफ जब देते हैं ना तो बहुत खुशी होती है कि चलो ऑटोग्राफ तो कम से कम कोई लेता है। बहुत प्राउड फील होता है अपने आप पे और मैं कोशिश करूँगी कि मैं ईमानदारी के साथ काम करूँ और अच्छे आगे बढ़-, बढ़ते रहूँ, बस यही।
बिल्कुल।
आप लोग का
और इसमें अ, ये जो आप गाना गा रही हैं अ, स्टेज कर रही हैं, इसमें आपके मम्मी-पापा का क्या रोल है? मतलब वो अ, कैसा आपके साथ मतलब शुरुआती से रहे हैं?
देखिए, बाप बाप होता है, माँ का दर्जा ना बाप का दर्जा कोई नहीं ले सकता दुनिया में। अगर कोई लेगा भी तो पति के अलावा कोई नहीं ले सकता दूसरा।
बिल्कुल।
अगर आपका कोई दुनिया में साथ दे रहा है तो सिवाय माँ बाप, माँ बाप के सिवाय कोई और नहीं दे सकता। आपको अगर दुनिया लात मारती है तो माँ बाप ही अपनाते हैं, क्योंकि वो जो नौ महीना रह के उस पर प्रॉब्लम ली है माँ, अगर हम कितना भी जानते हैं तो माँ से नौ महीना कम ही जानेंगे, चाहे जितना भी दुनिया के सब चीज़ के ज्ञानी बन जाएं, माँ से नौ महीना कम जानेंगे।
सही बात है।
तो इसलिए मम्मी पापा का रोल अच्छा रहा, माँ का रोल हमेशा अच्छा है मेरे। मम्मी मेरा सपोर्ट में रहती, बोलती है तुम इतनी सुंदर हो, मैं बहुत खुशी होती है कि मेरी बेटी बहुत सुंदर है।
<laughs>
और पता नहीं मैं तो अपने मुँह से मेरी माँ बोलती है तो मैं सुंदर हूँ, अब दुनिया बोले चाहे ना बोले, मेरी माँ बोलती है बस मैं इससे खुश हूँ।
इतना बेहतर आपके गले में माता सरस्वती का अ, वास है, मतलब बहुत ही अजीब अ, और बहुत ही अच्छा लगता है कि एक लड़की इतना अ, बेहतर गा रही है। अभी जो अ, यूपी बिहार में ये भोजपुरी इंडस्ट्री कह लीजिए कि इसमें बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कुछ सीखे भी नहीं हैं, लेकिन काफ़ी धमाल मचा रहे हैं, अश्लीलता फैला रहे हैं।
हाँ।
आपको अ, क्या लगता है कि अश्लीलता फैलाकर आपको भी आगे नहीं बढ़ना चाहिए?
हमें, हमें क्या ज़रूरी है कि जब हमको पता है कि हमारे पास अच्छा खाना बना तो हम कचरा खाना क्यों खाने जाने। हमको पता है कि हमारे यहाँ से आ, शुद्ध शाकाहारी खाना बन सकता है तो हम क्यों कुत्ता वाला खाना बना खाने जाएंगे। और हमें यहाँ तक पता है कि ये, ये, ये खाना खाने से हमारा बॉडी में ख़राबी हो सकता है तो हम क्यों ख़राब खाना खाने जाएंगे। हमें और इशारा, समझदारों को इशारा ही काफ़ी होती है, ज़्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं है लोगों को, क्योंकि चार पैसा कमाने के चक्कर में अपना कैरियर, अपना मान सम्मान, अपना माँ माता पिता को कहीं अगर बोलेगा कि आपकी बेटी तो गाना गाती है, अच्छा नहीं गाती है, अश्लील गाना गाती है, तो फिर उस टाइम का माँ बाप का रिएक्शन क्या होगा।
बिल्कुल।
अगर वही कोई बोलेगा आपकी बेटी एक गाना गाई थी, राम कथा गाई थी, राम लक्ष्मण का विवाह गीत गाई थी, या फिर कोई सैड सॉन्ग गाई थी, तो बहुत सारे पारंपरिक गीत जो शारदा सिन्हा से लेकर कल्पना, पवन सिंह से लेकर सब लोग गाया है, तो ये प्राउड फील होता है कि चलो उनकी गाना गाने में।
तो आपने अभी कल्पना और पवन सिंह जी का नाम लिया। अभी बहुत सारे स्टार हैं अ, भोजपुरी इंडस्ट्री में, इतना बेहतर आप गाती हैं, तो अ, उनके तरफ से क्या आपको अभी तक रिस्पॉन्स मिला है?
अ, मेरा मानना है ना, जो वो आप किताब पढ़े होंगे ना कछुआ और खरगोश की कहानी, मेरा वही कंडीशन है कि लोग हमारे बारे में क्या सोचते हैं, हमारे बारे में क्या टिप्पणी करते हैं, उस पर हमें फोकस नहीं करना होता।
बिल्कुल।
मैं अपना काम कछुए की चाल से करती हूँ। लोग बोलता है कि कछुए की चाल से करोगे तो कुछ नहीं होगा।
होगा थोड़ा लेट से होगा, देर ही सही बट सही होना चाहिए।
बिल्कुल। और अ, बहुत ही अच्छा लगा इनसे बात करके और थोड़ी-सी और <laughs> टाइम चाहिए आपके पास अगर टाइम हो तो।
बिल्कुल, क्यों नहीं है, आप लोग से ही तो सब कुछ है।
<laughs> अ, हम चाहेंगे कि अ, पवन सिंह जी का कोई एक गाना आप सुनाएँ।
अ, बिल्कुल। अखिया में कवन जादू चुरा के तू रख ले बाड़ो, हम होश में नाही बानी, हो हम होश में नाही बानी, तू जहिया से तक ले बाड़ो, अखिया में कवन जादू चुरा के तू रख ले बाड़ो।
बहुत ही अच्छा लगा, आप इतना बेहतर गाती हैं। और एक सवाल और करना चाहेंगे, आप इतना सुंदर दिखती हैं, इसका राज़ क्या है?
मैं किधर से सुंदर दिखती हूँ?
मतलब मतलब आप अ, कौन-सा साबुन से नहाती हैं या आप क्रीम का कमाल <laughs> कर कर के इतनी सुंदर दिख रही हैं?
<laughs> मैं तो निरमा साहब।
नहीं, बहुत सारे लोगों का कमेंट हम देखे अ, आप आपके बहुत सारे वीडियो जो आपने गाया है उस पे हम कमेंट देखे थे।
मेरा ज़्यादातर
पब्लिक बोलते हैं कि इस लड़की को तो यार एक्ट्रेस होना चाहिए, इसको तो एक सिंगर हालाँकि भोजपुरी इंडस्ट्री में अभी अ, एक्टर ही सिंगर भी है, सिंगर ही एक्टर भी है। इस पे क्या कहिएगा?
अ, मेरे कहने का मतलब ये अगर कोई एक लड़की है जो पूरा फैमिली चला सकती है, वो कोई भी लड़की का नौ रूप होता है, वो कोई रूप में भी आ सकती है, उसका कोई ठिकाना नहीं है। लड़की से पूरी संसार है, माँ है तो पूरी दुनिया है, माँ के बिना सारा ज़िंदगी अधूरा है। लड़की देवी स्वरूपा है, अब कोई अच्छी है कोई बुरी है इसका मायने नहीं है, बट जो दर्जा हमारे भारत में लड़कियों को दिया गया है लक्ष्मी बाई के रूप में, तो वो हमेशा होनी चाहिए। अगर वो एक्टर भी बन रही हैं तो अच्छी बात है, अगर वो पुलिस बन रही है तो भी अच्छी, आर्मी बन रही है तो भी अच्छी बात है। जिस फील्ड में जाना उस फील्ड में उन्हें जाने दीजिए, क्योंकि अगर आपकी इच्छा अनुसार अगर शादी होती है, अगर वो आपका दामाद अगर उसे मार रहा है तो आपकी बेटी तब खुश है। ये लोग बोलता है ना कि मन मर्जी का शादी नहीं करिए, सही बात है, एक बात है कि चलो माँ बाप लिमिट में रखना चाहता है, बट अगर खुश है फैमिली आपसे, आप ऐसा काम करिए कि माँ बाप को टेंशन ना हो। अभी मैं अपना बिंदास काम करती हूँ, हमारे मम्मी पापा को कोई टेंशन नहीं रहता। बोलता है लोग लव मैरिज शादी कर लेना, बट पहले कैरियर है, लव मैरिज शादी होना ही है, होगा ही, जब सब करेगा तो होगा ही, ऑफ कोर्स होगा, बट कैरियर फर्स्ट है।
बिल्कुल। द तो देखिए <laughs> नेहा जी का ये बहुत बड़ा खुलासा है और आगे भी होता रहेगा, इनको लव मैरिज शादी ही करना है। क्या अभी से ढूँढ रखे हैं क्या?
<laughs> अभी तो गाने बजाने पर पहले ध्यान है।
नहीं, लव मैरिज शादी का नाम लिए तो कहीं न कहीं तो लव अफेयर होगा।
बहुत लोग कमेंट करता है, बट मेरा दोस्त हैं लोग, बहुत सारे दोस्त हैं उसमें। <laughs>
आपका अच्छा एक चीज़ और बताइए, आपको देखने से आपका ऐज पता नहीं चलता है, क्या ऐज है? आप पब्लिक जानना चाहती है।
अ, ऐसे में तो मेरा एज ट्वेंटी वन है, झूठ नहीं बोलेंगे, इक्कीस साल के।
21 <laughs> बिल्कुल। और आप लोग देख सकते हैं कैमरा पे 21 की नहीं लग रही है। <laughs> क्या कैसे मेंटेन करती हैं अपने आप को?
झूठ नहीं बोलते हैं सर, नहीं खाते बस
<laughs> बिना खाए?
बिना खाए।
अच्छा।
अब कभी शो में रहती हूँ तो घर से निकल जाते हैं बारह एक बजे, शो के लिए निकल जाऊँगी, प्रोग्राम रहता है मेरा, तो बारह एक बजे के पहले क्या खाऊँगी मैं, एक नॉर्मल सा खाना मम्मी बना देती है, कभी नहीं बनाएगी, पूजा पाठ में लगती है, बारह बजे तक पूजा ही करती है, तो मैगी खा के भाग जाती हूँ। अब जो बारह एक बजे के बाद प्रोग्राम ख़त्म होता है तो उसमें खाना वगैरह मिलता है तो खाते हैं, नहीं मिलता है तो नहीं खाते, फिर घर पे आके खाते हैं। तो सुंदर नहीं है, कुपोषित हैं, ऐसे बोले।
<laughs> बिल्कुल, घर में कितना भी खा लीजिए, मम्मी पापा यही कहेंगे कि खाना नहीं खाती है, खाना नहीं खाती है।
बस।
और एक चीज़ और हम मेरे माइंड में तभी से चल रहा है, हम पवन सिंह का ही गाना सिर्फ इनसे सुने तो ये मत सोचिएगा कि ये भी अहिरान बबुआन कर रहे हैं। मैं इनसे खेसारी जी का भी गाना सुनना चाहूँगा। और आ, मतलब मेरे अंदर ये कोई बात नहीं है कि हम <laughs> जातिवाद कर रहे हैं। सबसे पहले एक चीज़ और आप बता दीजिए, ये जातिवाद को लेके भोजपुरी इंडस्ट्री में लगातार विवाद होते रहता है, तो इस पे क्या कहेंगे?
बिल्कुल। हम्म।
कुछ लोग कहते हैं कि हम यार बबुआन स्टार हैं, हम यार अहिरान स्टार हैं, इनको क्या कहेंगे? क्या सिर्फ ये अपने जाति के लिए गाएंगे?
हमारे कहने का मतलब ये है कि हम चिल्ला चिल्ला कहें हमारा बाप है, हमारा बाप है, कोई बोले कि हमारा पिता है, कोई बोले हमारा ये पिता है, तो उससे थोड़ी पता चलता है। इंसानियत अच्छा होना चाहिए, किसके पिता कितना है। आप चार बार पांच बार अपने पिता का नाम ले रहे हो तो बताना ज़रूरी है। दुनिया नहीं जान रहा आपका पिता कौन है, सब जानता है कि आप सिंह हैं कि यादव हैं कि क्या। देखिए ये कास्ट मायने बहुत गंदा है। अब हम एक गाना गाते हैं, भगवान बड़ी फुर्सत से तोहरा के बनोले बना, ठीक है, पवन भैया का गाना है।
बिल्कुल।
अ, हमरा खातिर तोहरा के दुनिया में भेजोले बाड़े, भगवान बड़ी फुर्सत से तोहरा के बनौले बाड़े। ये गाना ठीक है, ठीक है। अब इसी में मैं अहिरान बबुआन जो चल रहा है ना, इस पे बनाती हूँ।
हम्म।
हमरे खातिर तोहरा के दुनिया में भेजोले बाड़े, भगवान बड़ी फुर्सत से यादव जी के बनौले बाना। तो ये सूट कर रहे हैं यहाँ पे, जो गाना के लिरिक्स के वही अच्छा लगता है।
नहीं, बिल्कुल नहीं।
यादव और, और राजपूत जी के बनौले बाने ये सब नहीं अच्छा लगता।
मतलब मतलब ये कहना है कि ये गाना ज़्यादा दिन तक नहीं चलेगा, थोड़ा दिन बजेगा उसके बाद कोई सुनने वाला।
हम्म। अब ये जो गाना है भगवान बड़ी फुर्सत से, ये कितना दिन तक हमेशा चलेगा।
तो चलिए लास्ट में आपसे ये भी पूछ लेते हैं कि आपके फेवरेट सिंगर कौन है भोजपुरी इंडस्ट्री?
अ, मेरे फेवरेट सिंगर हैं पवन भैया। हम फीमेल में कल्पना दी।
फीमेल? क्या खेसारी जी अच्छे नहीं लगते हैं?
नहीं, वो भी बहुत अच्छे स्ट्रगल किए हैं। देखिए हम किसी के स्ट्रगल पे टिप्पणी नहीं कर सकते, हमारी इतनी औकात नहीं है, बिल्कुल हमारी औकात नहीं है किसी के स्ट्रगल पे टिप्पणी करना।
हम्म।
वो भी मेहनत की हैं, बट एक होता है ना कि अब खेसारी भैया को हम इधर से देख रहे हैं, ठीक है, पहले हम उनको नहीं जानते थे अ, कि ऐसा है वैसा है गाता। हम जिसको सुनने गाना हम कब से उन, उनका सुन रहे हैं, सात आठ साल से उनका गाना सुन रहे हैं खेसारी भैया का। उसके पहले का जो गाना था ना, उनका थोड़ा आवाज़ पतला था पहले ल- गाने का, बट अभी जो अभी का जो गाना है कौना देवता के गढ़ल संवारल बाड़ू, अभी आवाज़ उनका कितना खिला खिला लगता है।
हम्म हम्म हम्म।
पहले एज का डिफरेंस, वो उस टाइम वो यंग थे तो उनका आवाज़ तब पतला था, अभी एज भरा है उनका तो अभी अच्छा लगता है।
थोड़ा जैसे जैसे एज थोड़ा सा हम्म।
तो पहले ऐसा लगता था तो कोई और गा रहा है, ठीक है, समझ में नहीं आता था। बट पवन भैया का जो आवाज़ है पहले से अभी भी वैसे ही चलते आ रहा है, थोड़ा सा डिफरेंट हुआ है कि नहीं।
एक चीज़ और हम चाहेंगे लास्ट में कि आपका खुद का गाना आज तक में जो आपने गाया है उसमें से खुद का गाइए जो किसी पे आधारित ना हो।
हम्म। मैं मैं अपना गाना हम नहीं याद करते हैं, हमें अपना गाना बिल्कुल नहीं पसंद आता क्योंकि
अच्छा, मतलब आप स्टूडियो में जो गाई हैं तो कोई तो ऐसा होगा जो नहीं गाई होंगी।
हाँ वही वही। मतलब?
मतलब आपका खुद का कुछ बना हुआ नया कंटेंट।
गाना बहुत सारा है बट मैं याद नहीं करती। अ, मेरे को
आप आप अपना ही गाना कोई गा दीजिए जो स्टूडियो में गाए।
मेरे को नहीं याद है एक भी गाना।
<laughs>
हम वो सब याद है मैं पता है मैं अपना गाना रिलीज़ हो जाता है मैं नहीं सुनती हूँ क्योंकि मुझे अपना ही आवाज़ अच्छा नहीं लगता।
तो अ, अ, आप खेसारी जी का गाना कोई याद है?
हाँ याद है ना।
तो एक सुना दीजिए, नहीं तो पब्लिक को ये लगेगा कि कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं पवन सिंह आपके फेवरेट हैं।
नहीं नहीं ऐसा बात नहीं है, हम सबका गाना गा सकते हैं, हमारे लिए सब बराबर हैं।
हाँ तो चलिए एक खेसारी जी का गाना हो जाए।
बट एक होता है ना कि मेरे आदर्श पवन भैया ही हैं, बट खेसारी भैया का हम गाना गाते हैं, ऐसा बात नहीं है। कवना देवता के गढ़ल संवारल हऊ, हमरे खातिर जमी पे उतारल हऊ, तोहरे अखियाँ बकैले दीवाना ए जाना बाड़ू अनमोल, बाड़ू अनमोल ऐसन खजाना, तोहर जोड़ा ना दोसर जनाना ए जाना बाड़ू अनमोल ऐसन खजाना, तोहर जोड़ा ना दोसर जनाना ए जाना।
बहुत बहुत धन्यवाद, आपने इतना कीमती समय दिया हम लोगों को। और लास्ट में अपने दर्शकों को क्या कहेंगे?
और मैं यही उनसे कहना चाहूँगी कि आप लोग भी अच्छे ईमानदार बन के काम करिए। बेईमानी का रोटी चार दिन ही चलता है, ईमानदारी की रोटी चार साल चार साल करोड़ चलेगा आपका। ईमानदारी पे रहिए। बेईमानी ज़्यादा दिन बेटर नहीं लगता और अच्छे लोग को बेईमानी सूट भी नहीं करता। मुँह भी बनाता है बेईमान लोग का, एक मुँह भी होता है बेईमानी टाइप का।
बिल्कुल।
आप लोग का मुँह अच्छा है, आप लोग अच्छा काम करिए और ईमानदारी पर रहिए। किसी से कोई बैर नहीं, कोई जातिवाद नहीं, सब लोग अच्छे से काम करिए। सबको अपना स्ट्रगल करना है, कोई किसी के लिए बन के यहाँ पे नहीं आया, सबको अपने पे डिपेंड रहना है। और रामायण में सब कुछ साफ साफ लिखा गया, रामायण भी पढ़ना ज़रूरी है। हाँ बढ़िया होता है कि नमस्ते।
<laughs> बहुत ही कीमती समय आपने दिया। एक सवाल और है, लास्ट सवाल ये है कि आप कहाँ तक पढ़ी लिखी हैं, पब्लिक जानना चाह रहे हैं।
अ, मेरा पढ़ाई प्लस टू कंप्लीट है, ग्रेजुएशन फर्स्ट ईयर है और मेरा पढ़ाई जारी है। यूपी से मैं पढ़ाई करती हूँ, बिहार में एडमिशन नहीं है, यूपी से मेरा पढ़ाई होता है।
तो आपने अभी देख
लगते हैं गवार दिखते होंगे ना, इसीलिए पूछ रहे होंगे आप लोग।
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। जो भी आप लोग देख रहे हैं एक बार कमेंट कर दीजिए तो किनको किनको ये सुंदर नहीं लगती हैं। रियल कमेंट कीजिएगा, झूठ मत बोलिएगा।
गंवार लगते इसीलिए आप लोग पूछ रहे कितना तक पढ़ी है। नहीं आता अंग्रेजी बोलने हमको, this that was it सब नहीं आता है। खैलू है खाना खैला, आप लोग खाइए अच्छे से रहिए, ये सब आता है। हिंदी बोले आवेला, भोजपुरी बोले आवेला, जहाँ के हैं वहीं तक रहे नहीं।
अच्छा, एक एक चीज़ और <laughs> सवाल लगातार आते जा रहा है माइंड में। <laughs> तो एक चीज़ आप सुनाइए कि आई लव यू को भोजपुरी में कैसे कहेंगे?
आई लव यू को भोजपुरी में ऐसे कहा जाता है जैसे गाँव में लड़का लोग लड़की को पटाता है तो फिर हम तोहरा से बहुत प्यार करीले अ, तू का तू हमरा से करेलू बस यही भाषा है।
हाँ हाँ। बहुत अच्छे से आपने बोला, क्या एक्सपीरियंस पहले से है?
अ, नहीं मैं
किसी को बोले हैं? किसी को बोले हैं?
<laughs> नहीं नहीं ऐसा नहीं मतलब मैं बता रही भोजपुरी में ऐसे बोला जाता है जैसे बच्चों को भी बोला जाता है अ, कि हम तोहरा से प्यार करीले का तू हमरा से प्यार करेला।
कैसे एक बार फिर से बोलिए। तो चलिए दर्शकों, आप लोग से ये प्रपोज कर दी हैं, तो आप लोग बताइए इनको कितना प्यार करते हैं <laughs> और कमेंट में ज़रूर बताइएगा।
नहीं यार, हम आप लोग से सच में प्यार है, आप लोग बिना प्यार का कोई नहीं टिका है दुनिया में, सबसे प्यार करना है। सब लोग अच्छे से रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, यही है। और आप अच्छे से रहिए ईमानदारी के साथ।
तो हमारे साथ अभी थी Neha Singh nistha. आपने वीडियो देखा, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।